तो हे गाइस वेलकम बैक. तो गाइस इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरीके से हम लोग किसी भी website का एक क्लोन कर सकते हैं। कोई भी अगर सर्वर पे या फिर आपको गूगल पे कोई भी website आपको दिखता है तो किस तरीके उसका किस तरीके से उसका हम लोग source code ले सकते हैं। और यहाँ पे हम लोग साफ लफ्जों में अगर बोले तो यहाँ पे हम लोग किस तरीके से एक website को हैक कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, और यहाँ पे गाइस हम लोग ज़्यादा कुछ बात करने वाले हैं कि क्या हम लोग करेंगे, क्या हम लोग सॉफ्टवेयर का यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। और यहाँ पे हम लोग एक टारगेट भी करेंगे एक website को, और वो मतलब कि मेरा ही website रहेगा और उसको मैं टारगेट करके आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरीके से उसका मैं source code को अपने कंप्यूटर में डाउनलोड कर चुका हूँ। सो गाइस, जैसे कि आप मेरे को जानते हैं, मैं हूँ आकिब रहमानी और आप देख रहे हैं web tech. तो चलिए शुरू करते हैं। सो ऑलराइट गाइस, जैसे कि मैं अपने डिस्प्ले पे आ चुका हूं और यहाँ पे सबसे पहले आपको आ जाना है क्रोम ब्राउजर के ऊपर, जिसपे मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि मैं किस website को टारगेट करने वाला हूं। तो सिंपली मैं यहाँ पे एक जो अभी हमारा डोमेन है उसको मैं यहाँ पे सिंपली डाल दूंगा। और गाइस देख सकते हैं कि यहाँ पे ये एसएसएल सिक्योर भी है, इसका मतलब कि इसको हैक करना काफी ज्यादा हमारे लिए मुश्किल होगा। तो गाइस हम लोग किस तरीके से ऐसा मतलब website को कैसे हम लोग source code को डाउनलोड करेंगे और सारा कुछ हम लोग कम्प्लीटली इसको लोकल पे अपने मतलब कि कंप्यूटर पे लेकर के आ जाएंगे। तो गाइस देख सकते हैं कि ये काफी अच्छा है और अगर आप लोगों को source code इसका चाहिए होगा तो आप लोग Comment कर सकते हैं, मैं इसका कंप्लीट source code दे दूंगा। ऑलराइट, सो गाइस अभी आपको क्या करना है कि मैं क्या यहाँ पे website का यूज करने वाला हूँ, क्या सॉफ्टवेयर यहाँ पे यूज होगा। तो सबसे पहले मैं न्यू टैब ओपन करता हूँ और यहाँ पे टाइप करता हूँ एच टी ट्रैक। ऑलराइट, ठीक है, एच टी ट्रैक आप जैसे ही अपने ब्राउजर के ऊपर सर्च करोगे तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे website देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक है। इस पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे गाइस तो कुछ इस तरीके से आपको फर्स्ट इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा H T track dot com का। और यहाँ पे आपको सेकंड ऑप्शन में आ जाना है डाउनलोड में, और जैसे आप यहाँ पे आओगे तो देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे को मिल चुका है डाउनलोड करने का। यहाँ पे आप अपने सिस्टम के स्पेसिफिकेशन के हिसाब से यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। तो फटाफट से मैं यहाँ पे डाउनलोड एच टी ट्रैक और ई एक्स सी पे क्लिक कर देता हूँ। और जैसे तो गाइस जैसे कि देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा ई एक्स सी जो है वो मेरे को मिल चुका है। और यहाँ पे सबसे पहले आप लोग को डाउनलोड सेक्शन में मैं आकर के दिखा देता हूँ कि देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा ई एक्स सी फाइल मेरे को मिल चुका है, ठीक है, डाउनलोड हो चुका है। सिंपली आपको यहाँ पे शो इन फोल्डर पे कर सकते हैं। और अभी कैसा है कि इसको सेटअप को मेरे को इंस्टॉल करना होगा तो वो काफी ज्यादा ईजी है गाइस, आप लोग फटाफट से इस पे क्लिक कर सकते हैं। और जैसे यहाँ पे गाइस आपका जो सेटअप है वो सिंपली आप लोग ई एक्स सी फाइल पे क्लिक करके यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। और यहाँ पे इसका एग्रीमेंट को हम लोग को एक्सेप्ट करना होगा। और यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको सिंपली नेक्स्ट नेक्स्ट करना है। और यहाँ पे डेस्कटॉप को आपका आइकन पे अगर रखना है डेस्कटॉप पे तो आइकन यहाँ पे आप लोग सिंपली टिक करके नेक्स्ट कर सकते हो। और फिर हम लोग यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे। काफी ज्यादा इसका जो इंस्टॉलेशन है वो इजी है और यहाँ पे हमारा इंस्टॉल हो भी चुका है। और जैसे कि देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे को मिल चुका है एच टी ट्रैक।
डाउनलोड होकर के यहाँ पे आपको आइकन इस तरीके से यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है। तो अब हम लोग website को किस तरीके से हैक करेंगे और website में का हम लोग source code किस तरीके से डाउनलोड करेंगे, उन सारी चीज़ों के बारे में अभी हम लोग यहाँ पे बात करते हैं। तो वापस से मैं आ जाता हूँ जिसमें जिसको मैं टारगेट किया था। तो ये हमारा एक website था, इसको हम लोग को अभी source code इसका चाहिए होगा। जैसा कि देख सकते हैं कि ये हमारा सर्वर पे चल रहा है, अभी मैं आप लोग को इसको लोकल पे रन करके दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो अभी क्या करना है कि गाइस इसको ये जो आपको लिंक है, इस लिंक को सिंपली आपको करना है कि कुछ इस तरीके से कॉपी और आ जाना है अपने एच ट्रैकर के अंदर और यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से होगा। सबसे पहले आपको इसका अगर कोड को कॉपी करना है तो कोड कॉपी करके हम लोग रखना कहाँ है, तो हम लोग यहाँ पे कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक फोल्डर बना देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि इस ये फोल्डर बन चुका है। अब आप आ जाइए इस एच ट्रैकर website के इस सॉफ्टवेयर के अंदर और यहाँ पे सिंपली हम लोग नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे जो भी आपका प्रोजेक्ट नेम है वो आप यहाँ पे रख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे इसका website एक नेम दे देता हूँ प्रोजेक्ट का और यहाँ पे गाइस अब मेरे को यहाँ पे सिंपली नेक्स्ट करना होगा। उससे पहले आप लोगों को क्या करना होगा कि यहाँ पे जो आप लोग का पाथ रहेगा, ठीक है, जो बेस पाथ रहेगा जहाँ पे हम लोग को अपना प्रोजेक्ट को मतलब कि रखना है, तो उसके लिए मैं अभी यहाँ पे आप लोग को एक फोल्डर बनाया था जो कि ये वाला है हैक करके। अभी ये हमारा कहाँ है, तो ये हमारा सिंपली डेस्कटॉप के ऊपर है। तो अभी हम लोग को फटाफट से डेस्कटॉप के ऊपर आ जाना होगा। तो देख सकते हैं गाइस कि यहाँ पे हमारा ये मिल चुका है आपको फोल्डर। तो सिंपली इसको ओके करना है और यहाँ पे आपका कुछ इस तरीके से लोकेशन भी शो हो जाएगा। देन आपको यहाँ पे सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे गाइस तो यहाँ पे आपको ऐड यूआरएल का एक बटन देखने के लिए मिलेगा। सिंपली आपको इस पे क्लिक कर देना है। देन जो अभी आपने जिसको भी टारगेट किया है उसका यूआरएल को कॉपी करके सिंपली यहाँ पे आकर के पेस्ट कर देना है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको ओके पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपका जो भी मतलब कि यूआरएल है वो आपको यहाँ पे शो भी हो जाएगा। और सिंपली अब आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है एंड फिनिश पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग होल्ड कर लेंगे, जितना बड़ा हमारा website होगा उतना थोड़ा टाइम लगेगा उसका कोड को कॉपी करने में वहां से, ठीक है। सर्वर से अभी हमारा यहाँ पे जो कोड है वो सारा कुछ यहाँ पे कॉपी होना स्टार्ट हो चुका है और हम लोग थोड़ा सा वेट करके देख लेंगे कि हम लोग को क्या कुछ इसके अंदर मिला है। यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा मतलब कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे thanks for using win H tracker करके आ रहा है, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे सारा फाइल मेरे को और कोड सारा कुछ जो मिला है उन सब चीजों को हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो सिंपली आपको फिनिश कर देना है और एग्जिट कर देना है अपने हिसाब से, ठीक है। तो ये अभी हमारा जो है ये सर्वर पे चल रहा है और अभी हमको यहाँ पे इस हैक वाले फोल्डर के अंदर मैंने सारा कुछ मतलब कि स्टोर किया है। तो कुछ इस तरीके से आपको आ जाना होगा और यहाँ पे website मैं अभी वहाँ पे डाला था नेम, तो ये अभी देखिए जो भी आपका यूआरएल रहेगा उसी वही सेम आपका एक फोल्डर इसके अंदर मिल जाएगा। जो भी आपका बेस यहाँ पे फोल्डर रहता है वो उसके अंदर ये फोल्डर बन गया। इसका मतलब कि इसके अंदर ही मेरा सारा मटेरियल होगा, सारा कोड, सारा source code, हर एक चीज होगा इसके अंदर। सो गाइस देख सकते हैं कि यहाँ पे हमको बन के मिल चुका है और सारा कुछ अपना इसके अंदर आ चुका है। अभी मैं इन सारे को यहाँ पे से कॉपी कर लेता हूँ और मैं एक न्यू फोल्डर बना लूंगा, ठीक है।
कुछ इस तरीके से मैं इसका थीम नेम दे देता हूँ और सिंपली इसको ओपन करके यहाँ पे सारा कुछ पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे सिंपली इंडेक्स को रन करता हूँ अपने लोकल पे। तो गाइस देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा जो भी मतलब कि एक्चुअल में जो हमारा सर्वर पे था और अभी यहाँ पे देख सकते हैं कि सी के अभी हमारा डेस्कटॉप के ऊपर जो हमारा थीम फोल्डर है उसके अंदर से हमारा चीज़ जो है वो रन हो रहा है और काफ़ी कुछ हमारा मतलब हर एक चीज़ हमारा यहाँ पे गाइस सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी इसके अंदर है वही सारा कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा, हर एक एनिमेशन, पूरा source code सारा कुछ आपको यहाँ पे मिल चुका है। और अगर मैं यहाँ पे फोटोज वगैरह इमेज वगैरह का बात करूँ तो सारा इमेज भी आपको मिल चुका है। और यहाँ पे जावा स्क्रिप्ट, सी एस एस, जो भी इसके अंदर बूट स्टेप का लिंक है, जो भी फाइल है, हर एक चीज़ यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। सो गाइस देख सकते हैं कि यहाँ पे हम लोगों ने करके देख चुके हैं कि किस तरीके से हम लोग यहाँ पे किसी भी website को हैक करके अपना source code अपने पास ले सकते हैं। सो गाइस अगर वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगता है तो hit the like button and do subscribe my channel. So guys मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।